नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल know your stocks में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, अभी हम बात करने जा रहे हैं central bank of india के बारे में, क्योंकि central bank of india ने अपने दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट को अभी अभी प्रेजेंट किया है। आप देख सकते हैं कि 18 जनवरी 2023 यहाँ पे प्रेजेंट हो रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये अपने दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट में किस तरह के डेटा को प्रेजेंट किया है। फ्रेंड्स, आपके सामने इस कंपनी के कंसोलिडेटेड डेटा प्रेजेंट हो रहे हैं और ये जो फिगर आपके सामने प्रेजेंट हो रहे हैं ये इन लाख में प्रेजेंट हो रहे हैं, लेकिन इसे हम करोड़ में कन्वर्ट करके आपके सामने प्रेजेंट करेंगे ताकि आपको समझने में आसानी होगी। फ्रेंड, इस कंपनी के द्वारा जो टोटल इनकम पोस्ट किया गया है इंटरेस्ट अर्निंग से और अदर इनकम से, वो सात हज़ार छः सौ पैंसठ करोड़ उनसठ लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में सात हज़ार तिरानवे करोड़ आठ लाख का, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो छः हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ दस लाख का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे इनका जो टोटल इनकम है वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी इंक्रीज़ किया है। अगर ईयरली बात करेंगे तो भी इनका जो टोटल इनकम है उसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। इसके अलावा अगर एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो central bank of india ने जो अपना एक्सपेंस पोस्ट किया है वो पाँच हज़ार आठ सौ सैंतालीस करोड़ सात लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल एक्सपेंस था वो पाँच हज़ार तीन सौ पैंतीस करोड़ तिरानवे लाख का, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल एक्सपेंस था पाँच हज़ार दो सौ नवासी करोड़ तीन लाख का। तो फ्रेंड, इनका जो एक्सपेंस है वो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर इंक्रीज किया है। तो चलिए देखते हैं कि central bank of india को कितना नेट प्रॉफिट में शुद्ध लाभ कितना हुआ है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस बैंक को जो शुद्ध लाभ इस बार हुआ है वो चार सौ तिहत्तर करोड़ सैंतालीस लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका तीन सौ इकतालीस करोड़ इकतालीस लाख का था, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में इस बैंक को जो नेट प्रॉफिट हुई थी वो दो सौ बेरासी करोड़ अड़तालीस लाख का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप क्वार्टर वाइज भी कंपेरिजन करेंगे तो इस बैंक का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार देखने को मिला है और अगर ईयरली वाइज कंपेरिजन करेंगे तो भी बहुत ही शानदार कंपनी के द्वारा परफॉर्मेंस यहाँ पे दर्ज की गई है और इस बैंक को बहुत ही शानदार प्रॉफिट देखने को इस क्वार्टर में मिला है। तो चलिए देखते हैं कि एनपीए का बर्डन इस बैंक पे अभी है या फिर डिक्रीज हुआ है। तो फ्रेंड्स, इनका जो इस बार का एनपीए है आप देख सकते हैं two point zero nine percent का, जबकि पिछले में इनका जो एनपीए था वो two point nine five percent का, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में इनका जो एनपीए था वो four point three seven percent का। तो फ्रेंड्स, इनका जो एनपीए है वो करीब करीब आधा हो चुका है और ईयरली बात करेंगे तो भी और क्वार्टरली बात करेंगे तो भी, तो इन पे जो एनपीए का बर्डन है वो बहुत हद तक रिलीज हो चुका है। तो इस बार का रिजल्ट इनका बहुत ही शानदार देखने को मिला है। तो फ्रेंड, इसका परिणाम इसके जो शेयर प्राइस है उस पर जल्द ही देखने को आपको मिलेंगे और इनका शेयर प्राइस अपर की तरफ मूव करते हुए आपको दिखेगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।